जय हिंद दोस्तों, कैरियर पॉइंट के यूट्यूब चैनल पर मैं अनिल कुमार आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर आप लोग SSC MTS हवलदार के एग्जाम के लिए तैयारी करें तो दोस्तों आज का जो मॉक टेस्ट है वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़बरदस्त रहने वाला है। तो फ्रेंड्स याद रखना, आपका एग्जाम 2 मई से स्टार्ट हो रहा है और 20 जून तक आपका एग्जाम होना है। और फ्रेंड्स आप लोग ये मॉक टेस्ट जरूर लगाना क्योंकि आपके एग्जाम के लिए मॉक टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से 2 से 3 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। और फ्रेंड्स याद रखना, आपकी अगर अभी तक आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है और बेल आइकन ऑन कर लेना है जिससे आपको सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर करना है अपने सभी फ्रेंड्स में और हर एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है जिससे कि आपकी जो तैयारी है वो बहुत ही ज़बरदस्त रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स आज की वीडियो को शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? फ्रेंड्स पारसनाथ छोटा नागपुर की सबसे ऊंची चोटी है। Option number A right answer होगा पारसनाथ। नेक्स्ट है, देश की पहली महिला अंपायर कौन थी? फ्रेंड्स याद रखना, अंजलि रॉय देश की पहली महिला अंपायर थी। Option number C right answer होगा अंजलि रॉय। नेक्स्ट है, वन डे वंडर्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Friends Sunil Gavaskar one day wonders पुस्तक के लेखक हैं। Option number A right answer होगा सुनील गावस्कर। नेक्स्ट है, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा किसने दिया? फ्रेंड्स भारतेंदु हरिश्चंद्र ने हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा दिया। Option number C right answer होगा भारतेंदु हरिश्चंद्र। नेक्स्ट है, मुक्ति दिवस मुसलमानों द्वारा किस तिथि को मनाया जाता है? फ्रेंड्स 22 सितंबर को मुक्ति दिवस के रूप में मुसलमानों के द्वारा मनाया जाता है। Option number D right answer होगा 22 सितंबर। नेक्स्ट है, अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना किस वर्ष हुई थी? फ्रेंड्स 1936 में, 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना की गई। Option number B right answer होगा। नेक्स्ट है, शारदा एक्ट किससे संबंधित है? फ्रेंड्स शारदा एक्ट का संबंध है बाल विवाह से। Option number C right answer होगा बाल विवाह। नेक्स्ट है, आयरन शब्द किस खेल से संबंधित है? फ्रेंड्स आयरन शब्द का संबंध है गोल्फ खेल से। Option number A right answer होगा गोल्फ। नेक्स्ट है, देश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कौन सा है? फ्रेंड्स देश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय है पंतनगर विश्वविद्यालय। Option number A right answer होगा पंतनगर विश्वविद्यालय, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति शासन पहली बार कब लागा, लागू हुआ? फ्रेंड्स राष्ट्रपति शासन पहली बार 1951 में लगा था। Option number B right answer हुआ 1951, आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, मेरा वतन पुस्तक के लेखक कौन है? फ्रेंड्स विष्णु प्रभाकर मेरा वतन पुस्तक के लेखक हैं। Option number C right answer होगा विष्णु प्रभाकर। नेक्स्ट है, दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? फ्रेंड्स औरंगजेब के द्वारा मोती मस्जिद का निर्माण दिल्ली के लाल किले में किया गया था। Option number D right answer होगा औरंगजेब के द्वारा। नेक्स्ट है, हाथी गुफा अभिलेख में किन की उपलब्धियों का विवरण है? फ्रेंड्स खारवेल की उपलब्धियों का विवरण किया गया है हाथी गुफा अभिलेख में। Option number A right answer होगा खारवेल। नेक्स्ट है, राल्फ फिच किसके शासनकाल में भारत आया था? फ्रेंड्स ये अकबर के शासनकाल में भारत आया था। Option number B right answer होगा अकबर।
नेक्स्ट है, खारवेल को किस उपाधि से पुकारा जाता है? फ्रेंड्स याद रखना, महाराज की उपाधि से खारवेल को पुकारा जाता है। Option number A right answer होगा महाराज। नेक्स्ट है, लखनऊ शहर की स्थापना किसने की थी? फ्रेंड्स याद रखना, लक्ष्मण जी ने लखनऊ शहर की स्थापना की थी। Option number D right answer होगा लक्ष्मण जी। नेक्स्ट है, गोल घर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? फ्रेंड्स सत्रह सौ छियासी में गोल घर की स्थापना हुई थी। Option number B right answer होगा। नेक्स्ट है, मुगल गार्डन कहाँ पर स्थित है? फ्रेंड्स याद रखना, राष्ट्रपति भवन में। कहाँ पर है दोस्तों मुगल गार्डन? राष्ट्रपति भवन में स्थित है। Option number B right answer होगा राष्ट्रपति भवन। नेक्स्ट है, रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है? फ्रेंड्स ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। Option number D right answer होगा ऊंट। नेक्स्ट है, थर्मामीटर का आविष्कार किस वर्ष किया गया? फ्रेंड्स 1714 में थर्मामीटर का आविष्कार किया गया। Option number A right answer होगा। नेक्स्ट है, केन शुगर को क्या कहा जाता है? फ्रेंड्स याद रखना, सुक्रोज कहा जाता है केन शुगर को। Option number C right answer होगा सुक्रोज। नेक्स्ट है, नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया? फ्रेंड्स याद रखना, चार्ल्स डार्विन ने नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत दिया। Option number B right answer होगा चार्ल्स डार्विन। नेक्स्ट है, शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व क्या है? फ्रेंड्स याद रखना, ऑक्सीजन शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। Option number B right answer होगा ऑक्सीजन। नेक्स्ट है, सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ क्या है? फ्रेंड्स याद रखना, प्रोटीन सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ है। Option number C right answer होगा प्रोटीन। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? फ्रेंड्स 30 अगस्त को राष्ट्रीय सद्भावना दिवस मनाया जाता है। Option number D right answer होगा 30 अगस्त। नेक्स्ट है, श्रीलंका कब स्वतंत्र हुआ था? फ्रेंड्स याद रखना, 1948 में, 1948 में श्रीलंका स्वतंत्र हुआ। Option number B right answer होगा। नेक्स्ट है, पाकिस्तान ने बांग्लादेश को कब मान्यता दी? फ्रेंड्स याद रखना, 1974 में, 1974 में पाकिस्तान ने बांग्लादेश को मान्यता दी थी। Option number C right answer होगा। नेक्स्ट है, बंगाल विभाजन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? फ्रेंड्स गोपाल कृष्ण गोखले बंगाल विभाजन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष बने। Option number B right answer होगा गोपाल कृष्ण गोखले। नेक्स्ट है, कांचीपुरम किस राज्य में स्थित है? फ्रेंड्स याद रखना, ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है Kanchipuram. Option number D right answer होगा तमिलनाडु। नेक्स्ट है, कापार्ट का मुख्यालय कहाँ है? फ्रेंड्स याद रखना, दिल्ली में स्थित है कापार्ट का मुख्यालय। Option number A right answer होगा दिल्ली। नेक्स्ट है, बौद्ध शिक्षा का वर्णन किसमें मिलता है? फ्रेंड्स याद रखना, त्रिपिटक में बौद्ध शिक्षा का वर्णन है। Option number B right answer होगा त्रिपिटक।
नेक्स्ट है, शिशुनाग वंश ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? फ्रेंड्स वैशाली को शिशुनाग वंश ने अपनी राजधानी बनाई थी। Option number C right answer होगा वैशाली। नेक्स्ट है, डिफेंडिंग इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? फ्रेंड्स याद रखना जसवंत सिंह डिफेंडिंग इंडिया पुस्तक के लेखक हैं। Option number C right answer होगा जसवंत सिंह। नेक्स्ट है, क्रांति अमर रहे का नारा पहली बार कब दिया गया था? फ्रेंड्स उन्नीस सौ अट्ठाईस, नाइनटीन ट्वेंटी एट में क्रांति अमर रहे का नारा दिया गया पहली बार। Option number A right answer होगा उन्नीस सौ अट्ठाईस में। नेक्स्ट है, फादर ऑफ इंडियन अर्नेस्ट किसे कहा जाता है? फ्रेंड्स बाल गंगाधर तिलक को फादर ऑफ इंडियन अर्नेस्ट कहा जाता है। Option number C right answer होगा बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट है, हिंदू तथा मुसलमानों को किसने भारत की दो आंखें कहा था? फ्रेंड्स सैयद अहमद खान, सर सैयद अहमद खान ने हिंदू तथा मुसलमानों को भारत की दो आंखें कहा था। Option number B right answer होगा सर सैयद अहमद खान। नेक्स्ट है, किस वायसराय के शासनकाल में होम रूल लीग की स्थापना की गई थी? फ्रेंड्स याद रखना लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के शासनकाल में होम रूल लीग की स्थापना की गई। Option number D right answer होगा। नेक्स्ट है, अंतर्राज्यीय परिषद का संबंध किस अनुच्छेद से है? फ्रेंड्स अनुच्छेद दो सौ तिरसठ, आर्टिकल 263, याद रखना आर्टिकल दो सौ तिरसठ में अंतर्राज्यीय परिषद का वर्णन है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति किस सूची पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है? तो राज्य सूची पर राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है। Option number B right answer होगा। वहीं संघ सूची समवर्ती सूची पर कर सकता है। नेक्स्ट है, लोक अदालत सबसे पहले किस राज्य में आयोजित की गई थी? फ्रेंड्स गुजरात राज्य में लोक अदालत सबसे पहले आयोजित की गई थी। Option number A right answer होगा गुजरात। नेक्स्ट है, जलयान निर्माण करने में कौन सा एशियाई देश प्रथम स्थान रखता है? फ्रेंड्स जलयान निर्माण करने में जापान देश प्रथम स्थान रखता है। Option number B right answer होगा जापान। नेक्स्ट है, महासागरों का निर्माण किस चट्टान से हुआ है? फ्रेंड्स बेसाल्टिक चट्टानों से महासागरों का निर्माण हुआ है। Option number D right answer होगा बेसाल्टिक चट्टान। नेक्स्ट है, ध्वनि से संबंधित विज्ञान क्या कहलाता है? फ्रेंड्स एकोस्टिक विज्ञान कहलाता है। ध्वनि से संबंधित विज्ञान को एकोस्टिक विज्ञान कहा जाता है। Option number C right answer होगा। नेक्स्ट है, रग्बी फुटबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है? फ्रेंड्स ये याद रखना स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय खेल है rugby football. Option number B right answer होगा स्कॉटलैंड। नेक्स्ट है, भारत में डाक जीवन बीमा योजना की शुरुआत किस वर्ष हुई? फ्रेंड्स अठारह सौ चौरासी में भारत में डाक जीवन बीमा योजना की शुरुआत की गई। Option number A right answer होगा। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध की मृत्यु के बाद उनके शरीर के अवशेषों पर कितने स्तूपों का निर्माण किया गया? फ्रेंड्स आठ स्तूपों का निर्माण किया गया था। Option number C right answer होगा एट।
नेक्स्ट है, ताजमहल की फूहड़ निकल किस मकबरे को कहा जाता है? फ्रेंड्स ये बीबी का मकबरा है जिसको कहा जाता है ताजमहल की फूहड़ निकल। Option number D right answer होगा बीबी का मकबरा। नेक्स्ट है, दक्षिण का ब्रह्म समाज किस समाज को कहा जाता है? फ्रेंड्स वेद समाज को दक्षिण का ब्रह्म समाज कहा जाता है। Option number A right answer होगा वेद समाज। नेक्स्ट है, केंद्रीय पर्यावरण अभियंत्रण संस्थान कहां पर स्थित है? फ्रेंड्स ये नागपुर में स्थित है। Option number D right answer होगा नागपुर। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक इंटरनेट उपयोगकर्ता वाला देश कौन सा है? फ्रेंड्स याद रखना चीन देश में सबसे अधिक इंटरनेट का प्रयोग किया जाता है। Option number C right answer होगा चीन। और फ्रेंड्स इसी के साथ आज के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में। और फ्रेंड्स हमें कमेंट करना आपको आज का वीडियो कैसा लगा और किस एग्जाम के लिए आप लोग वीडियो चाहते हैं। और फ्रेंड्स अगर आप लोग यहाँ पर पहली बार आए ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को करना है जिससे आपको आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye friends, take care, जय हिंद, जय भारत।